टो 5 best laptop फो लाश्ट निग तो वह एक लाश्टीम हो लाश्टीम के लिए लाश्टाप चाहिए चाहिए ज 중요 लिए यह वीडियो को पूर्ण देखना है स्क्योपड मत करना है स्टार्ट करते हैं वीडियो लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले में आपको इतना कहना जाते हूं भी अगर आपका बघ़सी नगवेडिय değa से कम है उसकी वीडियो मैंने पहले किया है तो यार अगर आपका प्रेड 90,000 से लेके 1,10,000 तक हो जाता है इस प्राइज रेजमें यार मैंने रखी हैं दो लैप्टप यह दोनों लैप्टप आपको बहुत तगरे देखने को मिल जाते हैं बात करते हैं अगर आपने लाग टाइम लैप्टप को रखना आपके लिए प OGB Graphic Card मिल जाएगा उसके बाद भी आपको SSD देखने को मिल जाएगा जो कि इसके प्लस पैड आजाते है आपको i5 भी मिल जाएगा i7 भी देखने को मिल जाएगा अगर आपने इस laptop के और जाना आप इस laptop के और भी जा सकते हो इसका भी मैंने link प्रवाइड की आपको description box में देखने को मिल जाएगा and by lap swing के लिए perfect deal हो सकता अगर आपने gaming last time करने है आपके लिए perfect deal हो सकती है अभी बात कहते है इसके main specification की थोड़ा से deeply मैं आपको बता देता हूँ तो यह display की बातों को 15.6 inch full HD plus display मिल जाती है जो की iPad level display जो की 144 refresh rate के साथ आती है processor की बात करूँ आपको i5 जा i7 दोनों में से मिल जाएगा आपको i5 भी मिल जाएगा i7 भी मिल जाएगा आपको 1660 Ti भी देखने को मिल जाएगा तो यार अगर आप 1650 की हो जाना जाएगा तो आप जा सकते हो अगर आपने 1660 Ti की हो जाना है आप उसकी और भी जा सकते हो प्रेंडी सिस्टन की बात करूँ आपको Windows 10 देखने को मिल जाएगी बैंटरी की बातों को 7-8 आवर्स का बैंटरी बैक का मिल जाता है प्राइस की बात करूँ इसका प्राइस जार 80,000 मतलो 80,000 से स्टार्ट हो जाता है एंड i7 के साथ मतलो 16GB RAM के साथ इसका प्राइस आपको देखने को मिल जाएगा 95,000 के बजट में अगर आपका बजट आप 95,000 और आप इस लापटाप के और जा सकते हो आपके लिए पूरा लूड़िड हो जाता है अगर आपने लाइस्ट्रीम करने हैं गेमिक लाइस्ट्रीम करने हैं आपके लिए सच में बहुत गुड डील हो जकते हैं अभी आगे बात करते हैं नमबर वान की बात करो नमबर वान पर यार मैंने रखा है असूस रॉक जैपरस जी फॉर्ड इन को अगर इस लापटाप की बात करो 2020 में सबसे ज़्यादा बिकने वाला एंड सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाला लापटाप आपको 4.5 रैटिंग देखने को मिल जाती है एमजोन पे पोजिटीव कमेंट देखने को मिलेंगे प्लस इसके मतलब स्टार्श डिजान मिल जाता है इसके कलर वगरा आप बहुत प्यारे देखने को मिल जाते है इसकी खासत की बात करो आपको anti-dust cooling मिल जाते है dual fan मिल जाते है प्लस आपको back side में lighting system मिल जाएगा जो कि आप customize कर सकते हो एंड भई लाप stream के लिए best है gaming के लिए best है gaming लाप stream के लिए best है video acting के लिए best है कोई भी heavy software यूज़ करना है आप easily normally कर सोकते है आपको बहुत पसंद आने वाला है अभी बात करते हैं इसके main specification की ज़्यादा deeply नहीं बताऊंगा वीडियो की length ज़्यादा बढ़ी हो जागी अभी बात करते हैं main specification की तो display की बात करूँ तो यह display की बात को 14 inch full HD plus display मिल जाते है जो की IPS anti-glare display प्रोसेसर की बात को AMD Ryzen 5 भी मिल जाएगा 7 भी मिल जाएगा storage की बात को 8 GB RAM भी मिल जाएगी आपको 16 GB RAM भी मिल जाएगी expendable आप कर सकते हैं आपको 1 TB SSD देखने को मिल जाते है graphic card की बात करूँ आपको Nvidia G4 RTX भी मिल जाएगा GTX भी मिल जाएगा तक भी चल जाता ASUS ROG Xebrus G14 बहुत ही जादा तगड़ा laptop है तो मैंने आपको बता दिया ASUS ROG Xebrus G14 के भी प्लस मैं आपको ये भी बताना जाता हूँ युँकि display quality दोनों की बहुत तगड़ी मिल जाते है अगर मैं बात करूँ ASUS ROG Xebrus G14 की उसमें आपको 120 refresh rate के साथ उसकी display देखनी को मिल जाते है अगर मैं बात करूँ ASUS ROG Xebrus G144 देखनी को मिल जागी तो display quality बहुत अगड़ी होने वाली है performance बहुत अगड़ी मिलने वाली है style से design दोनों का देखनी को मिल जाता है end price बगए आपको 90,000 से लेके 1,10,000 के बज़ड़ में दोनों देखनी को मिल जागे specification पूरे loaded मिल जाता है अगर आपको बज़ड़ लाख तक हो जाता है इस price range में मैंने फिर से 2 laptop रखे है ये दोनों laptop भी आपको पूरे loaded मिल जाते है मैं बात करूँ Acer Predator की and Asus gaming F-15 की ठीक है तो दोनों के specification आपको तविड़े मिल जाएंगे आपको RTX Graphic Card मिल जाएगा 16 GB RAM मिल जाएगी 144 refreshed दोनों में मिल जाएगी anti-dust cooling दोनों में मिल जाएगी dual fan anti-just cooling गारा सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा यह gaming design में देखने को मिलते हैं उसके साथ भी अगर आपने lab stream करनी है gaming lab stream करनी है आपके लिए दोनों लैक्टाव परफेक्टील होजकते हैं दोनों में से जो भी आपको प्राइज में सही बैड़ता है आप उसके और जा सकते हो वह भी बात करता है दोनों के में स्पेसिकिकेशन की तो यह इस सर परेडेटर की बात करूं आपको डिस्प्लेइ की बात करकें को 55.6-TH पुल हो से प्लस फुल आस्पी प्लस दिस्प्ले बात करो आपको नवीडियन जीफो रट लोगा है डेट्च सीड़ोडेर्ग की मिल जाता है इस जिस्छ आप आपको यह अब है नियुक्त प्राइटा के बात करूं अब है बात करों इवाली फेस्टिवल में इसका प्राइज बहुँद कम हुआ था आपको इक लाग के बज़र में मिलता था लेकिन अब भी इसका प्राइज जाधा होगे आपको वह नक थर्डी ताओं के बज़र पुरसेसर की बात करूं, आपको AMD Ryzen 7 देखने को मिलेगा, स्टोरेज की बातों को 16GB RAM मिल जाते, एक्सपेंडिबल आपका सब्सक्राइब बात करूं, इसमें भी आपको RTX देखने को मिलेगा, 20606GB के साथ विड़ो टैम मिल जाते है, अब बैटरी लाइफ की बात करूं, आपको 48 आवस का बैटरी लाइफ मिल जाता है, इसका भी दिवाली फेस्टिबल में प्राइज बहुत गम हुआ था, आपको 92,000 के बज़र में देखने को मिलता था, लेकिन अभी इसका प्राइज देखने को मिलगा, एक लाख 20,000 से अब परी ठीक है, तो यहर में स्पेस्फिकेशन मैंने आपको दोनों ही लाप्टाप्स के बता दिया, दोनों लाप्टाप आपको बहुत तगड़े मिल रहे थे, अगर आप दिवाली फेस्टिबल में ले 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 थे ठीक है, अभी तो चलो वो चीज आपने इसके पाड़ करी दिया, लेकिन अगर आपने अभी इसको लेना है, आप ले सकते हैं, आपको इसका प्राइज हुआ है, वो एक लाख 10,000 से लेके, एक लाख 40,000 के बज़र तक है, ये स्पैसिफिकेशन के साथ, आपको देखने को मिल जाते हैं, लाख ताव पूरे तकड़े हैं भई, अब अगर आपने लाख 5,000 साल भी अगर आपने उस करना है, लाख 3 आप लेते हैं, तो यार, तो यार, अगर आपका बज़र दो लाख तक हो जाता है, अगर आपने last stream करनी है या gaming last stream करनी है तो भई मैं तो आपको सीधा recommend करना जाता हूँ आपके लिए perfect deal हो सकती है Dell Alien वे ठीक है इसका design, इसकी look, इसकी build quality प्लस इसकी display quality के साथ आपको specification भी बहुत थगड़े मिल जाते हैं अगर आपने gaming करनी है आपके लिए तो perfect deal हो सकती है प्लस भी अगर आपने सिर्फ live stream के लिए इसको use करना आपके लिए भी बहुत ज़्यादा सही deal हो सकती है अगर मेरा budget भी 2,00,000 होता है तो भई मैं इस laptop के और जाता विकोज बहुत तगड़ा मिल जाता है आपको फोरा अपर देखने को मिल जाता है तो भई अगर आपने इस laptop के और जाना है आप इस laptop के और भी जा सकते हो तो यार अभी मैंने आपको top 5 laptop बढ़ा दिया हर एक price range में अगर आपका बड़ेड़ 90,000 से लेके 2,00,000 है इन वे से कोई भी laptop आप ले सकते हो आपने long temperature रखना है लाप्स्विम करने है गेमिंग लाप्स्विम करने है जा गेमिंग करने है वीडियो एट्टिंग करने है जा अगर आपने कोई भी हैवी software यूज़ करने है आप इसली नॉमली कर सकते हो बहुत ज्यादा तगडे laptop बताए यार मैंने आपको तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर उजाते है करताम अगर आपको मेरी वीडियो चले यार वीडियो को like करतेना, comment करतेना, share करतेना, दोस्तों के भी दोस्तों को बेदेना आपको दिस्क्रिप्चिन बॉक्स में देखने को मेल जाका उसको चावलो करें अभी मेल ते नाच्च वीडियो में ने वीडियो साथ थैंक्यू